हेलो स्टूडेंट्स तो स्वागत है आप सभी का आपके स्टूडियो पे। इसका नाम है Ankit Singh यार। M B M M S C T twenty twenty three के स्टूडेंट हो। तो यार आप लोग को पता चल गया होगा, कुछ दिनों में आप लोगों को पता चला बहुत सारी चीज़ें हुई। री एग्ज़ाम की बातें आई, फिर री एग्ज़ाम के ऊपर ये पता चला कि री एग्ज़ाम की डेट्स कब होगी, बहुत सारी चीज़ें हुई, ठीक है। पर अब बात करते हैं कि अब फाइनली री एग्ज़ाम तो हो रहा है। जिन बच्चों को मौका मिल रहा है री एग्ज़ाम का, वो ज़रूर से ज़रूर री एग्ज़ाम दें। पर री एग्ज़ाम देने से पहले ये बात ज़रूर जान लें क्या। तो देखो स्टूडेंट यार, अब यार आपको पता है आपकी एग्जाम 25-26 मार्च को हुई थी और अब आपको 27 अप्रैल को फिर से री एग्जाम होने वाला है। तो एक महीने का टाइम मिल गया आप लोग को। तो ये जो री एग्जाम जो आपका जिस दिन पेपर होगा, हो सकता है कि री एग्जाम का पेपर आपको डिफिकल्ट देखने मिले, क्योंकि यार स्टूडेंट आप लोग को दूसरे स्टूडेंट्स के मुकाबले एक महीना एक्स्ट्रा मिल रहा है। तो यार आपको पेपर में DIFFICULTY LEVEL थोड़ा सा ऊपर देखने मिले। तो यार ये जो एक महीना आपको मिल रहा है ना, तो इसको अच्छे से यूटिलाइज करो, प्रिपरेशन करो, क्योंकि यार पेपर का DIFFICULTY LEVEL मुझे लगता है ज्यादा होगा, तो थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करो। मार्क वर्सेस परसेंटाइल के एनालिसिस वगैरह मैं लेके आता रहूंगा, टेंशन वगैरह ना ले, बस चैनल पे बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखे स्टूडेंट। अभी इस महीने के बीच में एग्जाम होने तक बहुत सारी अपडेट्स आएंगी, एडमिट कार्ड रिलीज होगा, बहुत कुछ होगा, तो चैनल पे बने रहे। वीडियो एंड करता हूं, thank you.